हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग motion in a straight line chapter से दो टॉपिक पर स्टडी करेंगे और पहला टॉपिक है स्पीड और दूसरा टॉपिक है वेलोसिटी। और जैसा कि आपको लग रहा होगा कि ये इस स्क्रीन पर जो आप डायग्राम देख पा रहे हैं यह किस चीज़ का डायग्राम है, तो बहुत अच्छी तरह से आपको मालूम है यह पिक्चर एक डिवाइस का है जो आपके व्हीकल में मौजूद होता है। आप बाइक चलाते हैं, कार चलाते हैं तो आपको ये ज़रूर दिखाई पड़ता होगा। और इसके बारे में मैं एंड पर भी बात करूँगा, स्टार्टिंग में भी मैं बात करता हूँ। इस डिवाइस का नाम है स्पीडोमीटर, लेकिन यहाँ पर दो डिवाइस है, एक ऑडोमीटर भी साथ साथ अटैच है। इसमें आप देख पा रहे हैं ये जो स्केल लगा हुआ है सर्कल में zero, twenty, forty, eighty, hundred up to one sixty, this is speedometer. और इसके साथ यह नीडल अटैच है और ये बताता है कि किसी इंस्टेंट, किसी गिवन टाइम पर अभी उस व्हीकल का स्पीड क्या है। नेक्स्ट है, यहाँ पर आप कुछ रीडिंग देख पा रहे हैं। ये देखिए इस तरह से जैसे जैसे आपका व्हीकल आगे की तरफ बढ़ता है यह रीडिंग कंटिन्यूसली बढ़ता जाता है और ये बताता है कि अभी आपके व्हीकल ने टोटल कितना डिस्टेंस कवर कर लिया है। तो इस डिवाइस को कहा जाता है odometer and this device is called speedometer. Okay, so speedometer indicates the speed of a moving vehicle in a given time and odometer indicates the distance, the total distance traveled by the vehicle. Okay, right. Next जो हमारा important पार्ट है इस टॉपिक का आज के दिन में, तो यह है स्पीड। आइए हम लोग बात करते हैं क्या होता है स्पीड। तो वेरी इजी, आप नीचे क्लासेस से भी पढ़ते आ रहे हैं। So its definition is rate of the rate of change of position of an object with time, with time ये sorry in any direction, in any direction is called speed. ठीक है, सो देखिए क्या कह रहा है, rate of change of position. देखिए आप नीचे क्लासेस में जब रहे होंगे तो आपको इसका डेफिनेशन थोड़ा सा अलग ढंग से मिलता होगा। वहाँ आप सीधे कहते होंगे डिस्टेंस पर सेकेंड, जैसा कि आप यहाँ पर फॉर्मूले पर देख पा रहे हैं distance travel by time taken, this is speed. आप ऐसे भी लिखते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ आप देख पा रहे हैं rate of change of position. कई बार स्टूडेंट्स कहते हैं कि ये वाला थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है, तो देखिए मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ। आप लोगों ने रेफरेंस, फ्रेम ऑफ रेफरेंस समझना शुरू कर दिया है और वह कैसा होता है, तो आप एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस में किसी फ्रेम को आ, बनाते हैं, उस फ्रेम को ही आप फ्रेम ऑफ रेफरेंस समझते हैं। फिलहाल आप देख पा रहे हैं ये अगर वाई है, ये एक्स है, तो मैं आपको समझाता हूँ कि कैसे आपको समझना है चेंज ऑफ पोजीशन। सबसे पहले मैं बात करता हूँ रेट तो बाद में, पहले चेंज ऑफ पोजीशन क्या होता है, इस चेंज ऑफ पोजीशन पर अभी हम डिस्कशन करते हैं। तो सपोज अभी क्या है कि एक बॉडी या आपका वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट में एक डिस्टेंस ट्रेवल करता है और सॉरी यस, इस वाई एक्सिस के रेस्पेक्ट में बॉडी ने एक डिस्टेंस ट्रेवल किया और उसका पोजीशन अभी यहाँ पर है, और यह पोजीशन को अगर आप मेजर करें तो यह वाई एक्सिस से आपको अगर, आ, मेजर करने के बाद आपको दिखाई पड़ता है कि यह डिस्टेंस 5 मीटर है, सपोज, सपोज 5 मीटर है। और उसके जस्ट एक सेकेंड के बाद यह देखा गया कि ऑब्जेक्ट का जो अब लोकेशन है वो कुछ यहाँ पर है, और यह जो डिस्टेंस है इस वाई एक्सिस के कंपेयर में 15 मीटर है। पहले यह जो लोकेशन है इसके कंपेयर में 5 मीटर है और नेक्स्ट अगले एक सेकेंड में क्या है तो 15 मीटर में है। अब देखिए अगर आपको पूछा जाए कि इसने इस पोजीशन और इस पोजीशन के बीच में कितना डिस्टेंस कवर किया तो आप क्या कहेंगे, 15 मीटर कहेंगे? No, this is not correct. आपको देखना है कि इस एक सेकेंड में कि इस और इस पॉइंट, इस पॉइंट के बीच में क्या डिस्टेंस कवर हुआ, तो आप करेंगे 15 माइनस 5 that is 10 metre. उसने एक सेकेंड में 10 मीटर डिस्टेंस कवर किया। तो ये जो दो पॉइंट हैं इन पॉइंट को कहा जाता है पोजीशन, या इस फ्रेम ऑफ रेफरेंस के कंपेयर में एक पोजीशन पर था 5 मीटर के पोजीशन पर, फिर वह 15 मीटर के पोजीशन पर, फिर उसका उनका जो करस्पॉन्डिंग डिस्टेंस चेंज करता है और उनका पोजीशन भी चेंज कर रहा होता है। तो इस तरह से हम लोग बात करते हैं चेंज ऑफ पोजीशन का। और रेट लगाने का मतलब पर सेकेंड, पर सेकेंड क्या चेंज हुआ। जैसे अगर हम कहते हैं ये 5 मीटर, आ, इसके कंपेयर में डिस्टेंस है और ये 15 और इनके बीच का इंटरवल है 2 सेकेंड, डिस्टेंस हुआ 15 माइनस 5 10 और टाइम था कितने का, तो 2 सेकेंड का। हम जानना चाहते हैं एक सेकेंड में कितना होगा, 2 सेकेंड में 10 मीटर कवर, 10 मीटर का डिस्टेंस कवरेज है, तो एक सेकेंड में क्या होगा, टू फाइव ज़ा ten, so it will be 5 metre पर सेकेंड। तो इस तरह से हमें समझना है कि ये हमारा डेफिनेशन क्या कर रहा है। So the rate of change of position of an object with time in any direction. यहाँ देखिए डायरेक्शन का कोई बाउंडेशन नहीं है, किसी भी डायरेक्शन में हम डिस्टेंस कवरेज को कंसिडर करते हैं और इसलिए यह हमारा वेक्टर भी नहीं होगा। This is a scalar quantity because no direction is specific direction is required. Next is it is equal to the distance travel by the object per unit time, जैसा कि आपने नीचे क्लास में पढ़ा ही है इस फॉर्मूले को। Speed equal to distance travelled by time taken. Formula आसान है, आपने पहले ही से पढ़ लिया नीचे क्लासेस से। स्पीड हैज़ ओनली मैग्नीट्यूड। अभी मैंने आपको बताया 10 metre per second, 5 metre per second, ये क्या है? This is a magnitude, this is a magnitude and no direction. ये भी डिस्कशन हुआ कि कोई डायरेक्शन नहीं होता है, किसी भी डायरेक्शन में डिस्टेंस कवरेज कवर किया जा सकता है। So it is a scalar quantity, so it is a scalar quantity. आपको जब भी पूछा जाए स्पीड के बारे में तो आप कहेंगे speed is a scalar quantity because no direction, uh, because speed has no any specific direction. Also, the distance traveled by an object is either positive or zero, or the speed may be positive or zero but never negative.
चलिए यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आ, किसी बॉडी का जो डिस्टेंस, जो स्पीड होता है वो पॉजिटिव हो सकता है, जीरो हो सकता है। सबसे पहले पॉजिटिव कब होगा? अगर उसने पॉजिटिवली किसी डिस्टेंस को कवर किया है। सपोज ओरिजिन के कंपेयर में, फ्रेम ऑफ रेफरेंस के कंपेयर में अगर उसने फाइव मीटर डिस्टेंस कवर किया एक सेकेंड में, तो इसका स्पीड क्या हुआ? फाइव मीटर पर सेकेंड। लेकिन अगर फ्रेम ने रीड करना स्टार्ट कर दिया है और ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस कवरेज हो ही नहीं रहा है, वह अपने फ्रेम के नज़दीक है या फिर किसी गिवन पोजीशन पर ही कंटिन्यूसली बना हुआ है, वह डिस्टेंस कवर नहीं करता है, लेकिन टाइम तो पास हो रहा है। अगर पूछा जाए कि गिवन टाइम में उनका स्पीड क्या रहा, तो आप क्या कहेंगे? डिस्टेंस बाय टाइम वाला फार्मूला लगाएंगे तो डिस्टेंस तो जीरो है, तो इस, इनका स्पीड भी जीरो हो जाएगा। लेकिन क्या यह नेगेटिव हो सकता है? तो नेगेटिव नहीं हो सकता है। आप किसी भी तरह का पाथ को ट्रेवल करिए, कैसा भी आप पाथ ट्रेवल करिए, आपका डिस्टेंस होता ही है। इवन आप किसी सर्कल में घूमते हैं इस तरह से, इस तरह से सर्कुलर पाथ में, तो भी आपका डिस्टेंस इस सरकमफेरेंस के बराबर होता है। आपका स्पीड कभी जीरो होगा नहीं अगर डिस्टेंस, अगर पोजीशन में चेंज हुआ है तो। पोजीशन चेंज नहीं होगा तो डिस्टेंस जीरो होगा, जिसकी वजह से स्पीड जीरो होगा। आगे बढ़ते हैं। The SI unit of speed is metre per second. बहुत ही आसान है समझना, डिस्टेंस के लिए मीटर हो जाता है और टाइम के लिए सेकेंड हो जाता है, और यह हो गया metre per second. Next is CGS unit of speed, this is centimetre per second. Dimensional formula जानना और भी आसान है। हमने बताया है कि आप इसके बेसिक यूनिट को ध्यान में रखेंगे। अगर इसके यूनिट में फंडामेंटल यूनिट लगे हैं तो आप डायरेक्टली लिख सकते हैं, अदरवाइज आपको थोड़ा वर्क करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है फंडामेंटल वाला सारा यूनिट लगा हुआ है, मीटर और सेकेंड, लेंथ के लिए मीटर, टाइम के लिए सेकेंड। मीटर का जो सिंबल होता है वह होता है एल, तो आप देख पा रहे हैं एल है, और जो सेकेंड होता है उसका सिंबल होता है dimensional, dimensional symbol T, so it is L T minus one. और एम नोट क्या है, तो M naught that is one. Next is different types of speed. Speed को हम लोग अलग-अलग टाइप से स्टडी करेंगे। So number one uniform speed. Uniform speed कब होगा, तो हम कहेंगे कि if, if any object covers equal distances in equal interval of time, equal distances in equal interval of time, however the small this time interval may be. आपको बस यहीं तक अगर आप याद रखना चाहते हैं तो ये काफ़ी है। If it covers equal distances, wait, yes, if it covers equal distances in equal interval of time, then the speed is called uniform speed. आगे बढ़ते हैं, वेरिएबल स्पीड। इसमें क्या होगा, जस्ट इसका reverse, if object cover unequal distances in equal time interval, equal interval of time. देखिए टाइम का तो आपको कभी अनइक्वल हो नहीं सकता है, घड़ी का जो स्पीड है नीडल का वो तो एकदम यूनिफॉर्म होता है, लेकिन इस गिवन टाइम के अकॉर्डिंग ऑब्जेक्ट ने डिस्टेंस कवर यूनिफॉर्मली नहीं किया तो हम कहेंगे अनइक्वल डिस्टेंस इन ऑब्जेक्ट ने कवर किया गिवन टाइम के according. So the speed of such object is called variable speed.
Next is average speed. अगर आप आ, किसी लॉन्ग डिस्टेंस कवर वाले व्हीकल का स्पीड जानना चाहते हैं तो आपको उसका एवरेज स्पीड जानना पड़ेगा, क्योंकि जैसे आप एक ट्रेन की स्पीड को जानने का इच्छा रखते हैं तो क्या होगा, ट्रेन कभी स्पीड चलती है काफ़ी स्पीड से, कभी स्लो भी चलती है, कभी या प्लेटफॉर्म पर रुकती है, इसके इंजन चेंज होते हैं, कई तरह के बातें होते हैं। अगर आपको दिल्ली से बेंगलोर के बीच का एवरेज स्पीड जानना है तो आप क्या करेंगे, तो आप सीधे देखिए कि कहीं रुके क्या हो रहा है ये डजेंट मैटर, टोटल डिस्टेंस क्या है बेंगलोर से दिल्ली का ये आप देख लीजिए, और टोटल टाइम क्या लगता है ये आप देख लीजिए। तो जो भी इसका रेशियो होगा ये आपको सीधे एवरेज स्पीड बता देगा। And you can find with this formula average speed that is equal to total distance travel divided by total time taken. इस पर काफ़ी सारे प्रॉब्लम बनते हैं, इस फॉर्मूले को आप ध्यान में रखेंगे। इसके बाद है instantaneous speed, the speed of an object at any particular instant of time. Suddenly आपने चाहा कि आप स्पीड थोड़ा सा जान लें, जैसे आपके व्हीकल पर आप देखते हैं अचानक से आप एक्सेलरेटर को बढ़ाते हैं तो आपका स्पीड सडनली बढ़ता हुआ दिखाई पड़ता है स्पीडोमीटर पर। तो किसी खास इंस्टेंट पर बहुत कम समय के लिए आपका स्पीड आपको 60 kilometre per hour, 80 kilometre per hour, 100 kilometre per hour दिखाई पड़ता है और उसे कहते हैं इंस्टेंटेनियस स्पीड, जिसे हम लोग कह सकते हैं speed of a speed of an object for a very short interval of time और for a for a particular instant of time. इसे हम लोग इस तरह से समझ सकते हैं कि सपोज किसी ऑब्जेक्ट ने डेल्टा एक्स डिस्टेंस किसी small time that is delta T पर कवर किया, तब इसका एवरेज स्पीड क्या होगा। तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है total distance by total time. Total distance delta x है, टोटल टाइम डेल्टा टी है, और यहाँ पर डेल्टा टी इतना कम है कि यह जीरो के लगभग बराबर होता है। तब हम लोग क्या करते हैं, इस तरह के केसेस को लिमिट के फॉर्म में लिखते हैं, जैसा कि मैथमेटिक्स में पढ़ने को मिलता है, या लिमिट का तरीका लिखने का। ये इस वाला part that is limit delta t tends to zero, इसका मतलब होता है कि जो समय है वह काफ़ी कम है, जीरो के लगभग नज़दीक है वह, और delta x by delta t जैसा फॉर्मूला है, और इसे हम लोग डिफ्रेंशिएशन के फॉर्मूले के फॉर्म पर लिख सकते हैं, that is d x by d t. So end पर है the speedometer of an automobile indicates its instantaneous speed at any instant. जैसा कि हमने आपको स्टार्टिंग में एक फीचर दिखाया था डिवाइस का, वह डिवाइस स्पीडोमीटर है और वह क्या मेजर करता है, तो वह इंस्टेंटेनियस स्पीड मेजर करता है। वह हमेशा आपको नहीं 40 किलोमीटर पर आवर, नहीं 100 किलोमीटर पर आवर कंटिन्यूसली बताएगा, वह किसी इंस्टेंट पर बताएगा। जैसा कि आपका स्पीड चल रहा है व्हीकल, उसका स्पीड आपको उस इंस्टेंट के लिए बताता है, अदरवाइज वह वेरी कर रहा होता है।
इसके बाद हम लोग बात करेंगे वेलोसिटी। तो देखिए इस आज के टॉपिक में हम लोग दो चीज़ देख रहे हैं, एक है स्पीड, दूसरा है वेलोसिटी। अगर मैं आपको थोड़ा सा और समझाना चाहता हूँ, अगर आप आपसे पूछा जाए कि आप दिल्ली से बेंगलोर जाना चाहते हैं या कोई नज़दीकी डेस्टिनेशन को लीजिए, दिल्ली से पटना डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ता है, आपको मालूम है कि कैसा उनका ट्रैवलिंग पाथ होगा, रोड से, रोडवेज से जा रहे हैं किसी व्हीकल के हेल्प से, इवन आप ट्रेन भी समझ सकते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि एक व्हीकल है ए और एक व्हीकल है बी, व्हीकल ए वाला आपसे कहता है कि आ, मैं आपको मैं आपको 100 मीटर पर सेकेंड 100 मीटर मीटर पर सेकेंड स्पीड से आपको ले जाऊंगा और 100 मीटर पर सेकेंड का चार्ज आपको 100 रुपया लगेगा। और नंबर बी व्हीकल है, वह आपसे कहता है कि मैं आपको 100 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी के हिसाब से 100 रुपया लूँगा। पहले ने बोला 100 मीटर पर सेकेंड के लिए 100 रुपीज़ चार्ज लूँगा जो भाड़ा होगा। दूसरे वाले ने कहा नंबर बी ने 100 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी, एक आपको स्पीड के अकॉर्डिंग आपसे चार्ज कर रहा है और एक आपको वेलोसिटी के अकॉर्डिंग आपसे चार्ज कर रहा है। आपको सोचना है कि आप बी के साथ जाना पसंद करेंगे या ए के साथ जाना पसंद करेंगे। तो आपको थोड़ा सा समझ में आएगा, आप बहुत नीचे क्लासेस से वेलोसिटी को भी समझ रहे हैं और स्पीड को भी, तो आपको मालूम है वेलोसिटी क्या होता है। तो सबसे पहले वेलोसिटी को जान जाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा वेलोसिटी क्या होता है। तो सिंपली हम लोग कहते हैं डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, और ये डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, तो it is the shortest distance between initial to final. आपको क्या करना है, पटना से दिल्ली के बीच में एकदम सीधा सा लाइन ड्रॉ करना है, यह इनका इनिशियल टू फाइनल का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हुआ। लेकिन जो नंबर ए वाला व्हीकल है वह आपसे कहता है कि स्पीड के अकॉर्डिंग मैं भाड़ा लूँगा। तो स्पीड क्या होगा, तो वह तो बोलेगा कि भाई साहब जो हमारा गाड़ी गया कुछ इस तरह से रोड से क्रॉस करते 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 ऐसे दिल्ली से पटना पहुंचा, तो ये तो इनका ज़्यादा डिस्टेंस कवरेज हो गया, ये इसके अकॉर्डिंग आपसे वो आपसे प्राइस ले रहा है, तब तो आपको ज़्यादा महंगा हो जाएगा। लेकिन ये वाला आपको सीधे इसके अकॉर्डिंग लिया, ये आपने सपोज आपको एवरेज स्पीड इसका निकाल दिया और इसका एवरेज वेलोसिटी, तो आपको ये बी वाले से जाना ईजी होगा। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा समझ में आ गया कि एवरेज वेलोसिटी क्या होता है, so it is displacement by time, और एवरेज स्पीड क्या होता है, total distance by total time. चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं topic wise, the rate of change of position. अभी आपने समझ लिया चेंज ऑफ पोजीशन क्या होता है, और the rate का मतलब per second of an object with with time in a given direction. अब यहाँ पर है कि डायरेक्शन स्पेसिफिक है, किसी एक डायरेक्शन में जा रहा है, अगर वह जा रहा है ईस्ट की तरफ तो कंटिन्यूसली ईस्ट के ही तरफ जा रहा है, और अगर वह वेस्ट की तरफ जा रहा है तो कंटिन्यूसली वेस्ट की तरफ जा रहा है। तो इस तरह से उनका एक कंटिन्यूस डायरेक्शन होता है। इवन वो ऐसा तो नहीं होता है कि वह एग्जैक्टली सीधा जाता है, लेकिन उनका जो कॉन्सेप्ट है, उनका जो कॉन्सेप्ट है वेलोसिटी का, वह हमेशा जैसा भी रास्ता हो, हो सकता है कि वह इस तरह से गया होगा, लेकिन उनको बताना है अगर वेलोसिटी तो वह इस ढंग से, सॉरी वेट करेंगे, यस, उनका पाथ अगर इवन ऐसा भी हो सकता है, लेकिन उनका जो वेलोसिटी होता है वह इस ढंग से सीधा स्ट्रेट मेजर किया जाता है। इस इस straight line वाले डिस्टेंस के अकॉर्डिंग वेलोसिटी को फाइंड किया जाता है, ना कि इस कर्व वाले पाथ के अकॉर्डिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं। फॉर्मूला बहुत आसान है। Velocity that is equal to displacement displacement by time, and as velocity has both magnitude and direction, so it is a vector quantity. Very important, आपको लर्न करना है जहाँ जहाँ आपको इंपॉर्टेंट है, जो आपके दिमाग में स्ट्राइक रहना चाहिए। It is a vector quantity. Velocity can be positive, zero and negative और नेगेटिव। देखिए इससे पहले हमने आपको स्पीड पर बताया था, स्पीड में क्या होता है कि यह पॉजिटिव होता है, जीरो होता है लेकिन नेगेटिव नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर देख पा रहे हैं कि वेलोसिटी नेगेटिव भी हो सकता है। अब इसको समझना आपको पड़ेगा कि कैसे है, तो ये डिपेंड करता है किस पर, इस डिस्प्लेसमेंट पर। अगर डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव होता है तो नेगेटिव होगा, पॉजिटिव वाला तो आप समझ रहे हैं। जैसे आपको मैं समझाता हूँ कि सपोज एक कोऑर्डिनेट सिस्टम इस तरह से कुछ है, वाई है, ये एक्स है। एक बॉडी इस वाई एक्सिस के कंपेयर में डिस्टेंस कवरेज करना शुरू करता है इस ढंग से। वेट करिए, यस, इस तरह से। तो अभी जो भी डिस्टेंस वाई से लेकर के यहाँ तक कवर हुआ, कुछ भी तो डिस्टेंस होगा और कुछ भी टाइम लगा होगा, तो आप सीधे कहेंगे ये तो वैसे भी स्ट्रेट दिखा दिखाई पड़ रहा है, तो आप कहेंगे डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम ये पॉजिटिव है। और क्या होगा, अब ये यहाँ से रिटर्न फिर से आ जाएगा अपने इस वाई एक्सिस के नज़दीक में। ये अभी इस पोजीशन पर पहुँचा हुआ है, ये यहाँ पर पहुँच गया है। अब आपको पूछा जाएगा कि बताइए डिस्प्लेसमेंट क्या है, तो आपका इनिशियल यही है, यहीं से इसने स्टार्ट किया है और यहीं से रीडिंग लेना स्टार्ट किया गया था कि ऑब्जेक्ट का क्या मूवमेंट है। ऑब्जेक्ट अभी यहाँ पहुँचा हुआ है, इनका जो टोटल डिस्टेंस है that is initial और फाइनल पोजीशन का वह हो गया जीरो, अपने ही पोजीशन पर पहुँचा हुआ है जहाँ से वो चला था, तो डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया तो वेलोसिटी भी जीरो। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट इस डायरेक्शन में चलने लगे, जहाँ से चला था एक डायरेक्शन में, ईस्ट के डायरेक्शन में, अब वह कहाँ चल रहा है, तो वह वेस्ट के डायरेक्शन में चल रहा है और यह डिस्टेंस सपोज टू मीटर है, तो आप कहेंगे कि ये इधर वो राइट साइड वाला पॉजिटिव था तो लेफ्ट साइड वाला नेगेटिव है, और जब डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव होगा तो वेलोसिटी भी नेगेटिव हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग समझते हैं कि y y velocity can be positive, zero और नेगेटिव। जीरो तो आपने समझ लिया, एक बहुत आसान होगा जीरो वाले को समझने के लिए। तो जैसा आप देख पा रहे हैं एक सर्कल में बॉडी चला है इनिशियल, इसी पॉइंट यहीं इसी पॉइंट से स्टार्ट किया था इसने डिस्टेंस ट्रेवल, और फिर से वह घूम करके फिर उसी पोजीशन पर पहुंच जाता है। तो आप कहेंगे कि, कि इनका जो इनिशियल सॉरी, इनका इनिशियल और फाइनल पोजीशन सेम है और इनका जो डिस्प्लेसमेंट है वही जीरो है, इसलिए इनका वेलोसिटी भी जीरो है। आइए अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि वेलोसिटी का ऐसा यूनिट क्या क्या होता है। तो यह डिपेंड करता है डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम पर। डिस्प्लेसमेंट का यूनिट ऐसा यूनिट होता है मीटर और टाइम का second, so it is metre per second. CGS unit में यह हो जाएगा centimetre per second. Dimensional formula जो स्पीड का है वही होगा, that is L T minus one. अब हम लोग डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेलोसिटीज़ को भी स्टडी करते हैं। जैसा हम लोगों ने डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्पीड को स्टडी किया था तो वेरी सिंपल होगा। यहाँ पर हम लोग सीधे बात करते हैं कि अगर किसी ऑब्जेक्ट ने इक्वल डिस्प्लेसमेंट इक्वल टाइम पर कवर किया है तो यह केस यूनिफॉर्म वेलोसिटी का होगा। However small this time interval में भी, या इंटरवल टाइम का जो है ज़्यादा होगा, काफ़ी ज़्यादा हो या काफ़ी कम हो, डजेंट मैटर, लेकिन उन्होंने उसने इक्वल डिस्प्लेसमेंट किसी गिवन इक्वल टाइम में ही कवर कर लिया है, तो इस तरह के वेलोसिटी को हम कहते हैं यूनिफॉर्म वेलोसिटी। नेक्स्ट होगा वेरिएबल वेलोसिटी। अब क्या है, तो जस्ट इसका रिवर्स हो गया। इफ़ ऑब्जेक्ट हैज़, आइए हम लोग सेंटेंस पर आते हैं। अब if a body is said to be moving with variable velocity if either its speed change और डायरेक्शन ऑफ मोशन चेंज और बोथ चेंज विथ टाइम। देखिए ये डेफिनेशन आपका ऐसे भी हो सकता था, if object covers unequal displacement in equal time then the speed then the velocity is called variable velocity, ऐसे भी आप कर सकते हैं। लेकिन अगर उसी बात को दूसरे ढंग से यहाँ पर बोला गया है कि अगर स्पीड चेंज, स्पीड चेंज होने से क्या होगा, डिस्टेंस कवरेज पर सेकेंड चेंज करता जाएगा। पहली बात यह है। उससे क्या होगा, अगर बॉडी straight line पर चल रहा है तो आप कहेंगे डिस्प्लेसमेंट कवर पर सेकेंड वो चेंज कर रहा है, अनइक्वल डिस्प्लेसमेंट वो हर गिवन टाइम पर किसी गिवन सर्टेन टाइम पर वो कवर कर रहा है। डायरेक्शन चेंज होने से क्या होगा, अब उनका डायरेक्शन ही चेंज हो जा रहा है, तो आप, आपका एक बार किसी एक डायरेक्शन में चला तो एक ये वेलोसिटी हुआ, जैसे ये गया इधर तो एक वेलोसिटी इसको इधर हुआ, फिर ये बेंड करता है तो ये वाला वेलोसिटी अलग हो गया, फिर इधर गया तो ये अलग हो गया। तो हर बार आप देख पा रहे हैं कि डायरेक्शन चेंज कर रहा है तो इनका वेलोसिटी भी देखिए वन टू थ्री तीन बार चेंज कर गया है। तो ये हमारा वेरिएबल वेलोसिटी का केस है। अब हो गया कि इन इस तरह के केसेस में हो सकता है कि स्पीड भी चेंज करे और डायरेक्शन भी चेंज करे, तो हम कहेंगे कि यहाँ पर ये वेरिएबल वेलोसिटी है, वेलोसिटी आपका यूनिफॉर्म नहीं है। इसके बाद एवरेज वेलोसिटी, लास्ट आज हमारा टॉपिक यहीं पर है। एवरेज वेलोसिटी क्या होता है, so it is total displacement by total time. और आइए सेंटेंस पर क्या हो, यहाँ पर आ, बोला जा रहा है, for an object moving with variable velocity average velocity it is the ratio of its total displacement to the total time interval in which the displacement occurs. Very simple, total displacement क्या है उसे आप फाइंड कर लेंगे, टोटल टाइम क्या है वो आप देख लीजिए। और जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है कि if x one and x two are the position of an object at time T one and T two, ये एक्स वन एक्स टू क्या है, तो किसी एक रेफरेंस के आप एक, आप एक फ्रेम इस तरह से बना लीजिए, इसके कंपेयर में एक बार इसने या पोजीशन गेन किया, या पोजीशन सपोज एक्स वन था और उसके बाद एक पोजीशन गेन किया और यह पोजीशन सपोज एक्स टू था, इनके बीच का जो भी इंटरवल होगा वह क्या होगा, X two minus X one. और टाइम ये यहाँ से यहाँ पहुँचने में इसको समय लगा टी वन, और फिर कंटिन्यूसली आगे यहाँ तक पहुँचने में जो समय लगा वह हो गया टी टू। मतलब इसके कंपेयर में, इस वाई एक्सिस के कंपेयर में यहाँ तक टी टू समय लगता है आने में, और इसके, इसी के कंपेयर में यहाँ पहुँचने में टी वन लगता है। टाइम इंटरवल क्या हो गया, T two minus T one. तो इसे हम लोग लिख सकते हैं total distance X two minus X one, sorry total displacement that is equal to X two minus X one and time T two minus T one, और उसे आप इस तरह से लिख सकते हैं। चलिए, तो आज का टॉपिक एंड होने वाला है, लेकिन अंत पर मैं आपको एक बार ज़रूर याद कराऊंगा कि when speed and velocity is equal, when so when the body is moving in a straight line in the same direction. अभी आप ऐसा समझिए कि बॉडी अगर स्ट्रेट जा रहा है तो इनका वेलोसिटी क्या है, तो आप जो लाइन को देख पा रहे हैं इसको स्केल से मेजर करिए, ये आपको डिस्टेंस फाइंड हो जाएगा। अगर आपको डिस्प्लेसमेंट फाइंड करना है तो आप इनिशियल और फाइनल देख रहे हैं वो स्ट्रेट है, शॉर्टेस्ट है, तो आपका डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम हुआ। टाइम तो चलिए गिवन टाइम ही, एक गिवन टाइम रखिए, तो आप कहेंगे कि ये जो टाइम है अगर दोनों, यस राइट, अगर आप स्पीड की बात करिए तो आप डिस्टेंस बाय टाइम लिखेंगे, वेलोसिटी की बात करेंगे तो आप डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम लिखेंगे, जबकि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों सेम है क्योंकि यह स्ट्रेट है, और इस केस में आपका स्पीड और वेलोसिटी सेम होता है। तो आपका जवाब होगा when body travels in straight line in same direction, दोनों का डायरेक्शन एक होना चाहिए, एक नहीं कि एक ईस्ट जा रहा है और एक वेस्ट जा रहा है तो फिर ऐसा नहीं होगा, दोनों सेम डायरेक्शन में हो और straight line में हो तब उनका स्पीड और वेलोसिटी सेम रहता है। चलिए आज के वीडियो में इतना ही, thank you.